नमस्कार दोस्तो आप सभी बहुत अच्छे होगे दोस्तो आज मैं आप सभी के लिए बहुत सारे लेटेस्ट अपडेट्स लेके आचुका हूँ पाई नेटवर्क की तरफ से सबसे पहले हाईलाइट्स को कवर करते हैं प्रोमोशन्स एंड अडवर्टाइजमेंट के बारे में आप सभी को पता चलेगा माइनिंग स्पीड को आप किस तरीके से बूस्ट कर सकते हो पाई चैन मौल के रिगार्डिंग अपडेट आ चुका है कि 2023 के अंदर ओवर्ल कितने लोगों ने बेसिकली बुकिंग करी है और उसके साथ क्रिप्टो के तरफ से भी न्यूज आ चुकी है जो ओवरॉल इंटरनेशनल लेवल पे पाईनेटफ़क को बूस्ट करने वाला है और आप सभी को बहुत सारे यहां से बेनेफिट मिलेंगे क्योंकि यूएस गौर्रमेंट्स ने कुछ अप्रूवल्स अभी किये है कुछ टेकनिकल अपडेट्स भी है पाईनेटफ़क के रिगार्डिंग वो कवर करेंगे फ्यूचर एंट ग्रोथ कैसे होने वाली है वो भी पता चलेगा और प्राइस को लेके भी बहुत सारी कन्फूजन्स रहती है तो प्राइस को भी आज किलिर करने वाले है तो वीडियो बहुत शांदार होने वाली है तो वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक देखना तब भी आपको सारी चीज़े अच्छे समझ में आएंगी और एक छोटी सी मेरी रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे चैनल पे नए है तो कि आप सभी अपनी सिक्योर्टी पर भी ध्यान दे जैसे कहीं पर भी किसी भी वेबसाइट या किसी भी अप्लिकेशन पर लॉग इन ना करे आपको अगर लगता है कि यह रियल है तब ही आप उस पर लॉग इन करे और बहुत सारी अभी फेक वेबसाइट आ चुकी है किसी भी क्रिप्टो को लेके है किसी भी एक्स्चेंजिस को लेके तो आप सभी को यह भी पता होना चाहिए कि आप सही जगा लॉग इन कर रहे हो कि नहीं कर रहे है और यहाँ पर पाई की जो सेफटी है अब चलते हैं अगले अपडेट की तरफ तो यहाँ पे देखोगे स्कूटर के अंदर भी पाईनेटफ़क के हमें प्रोमोशन वगारा देखने को मिलते रहते हैं और उसके साथ यहाँ पे एक फुटेज के थुरू बताया जा रहा है स्टार्टिंग में मतलब पाईनेटफ़क के बारे में लोग क्या बोलते थे पाईनेटफ़क is worthless, पाईनेटफ़क is for criminals, पाईनेटफ़क does not use energy तो basically यहाँ पर यह बताया जारा था कि Pineitwork basically free में माइन किया जाने वाला एक तो application है तो यहाँ पर basically क्या future देखने को मिल सकता है लोगों को तो यह starting में लोगों की perceptions थी और यह 2019 की बात है और 2019 में दिरे-दिरे करके जब Pineitwork ने 1 lakh अपने fan following हिट करी थी तो बहुत सारे लोगों को पता लगा कि यह एक नई cryptocurrency आई है जो proof of stake के technology के भीहाफ पर चलती है जो कि simple है अपने phone में जैसे हम normal game वेगारा खेलते हैं उसी तरीके से यहाँ पर हमें phone में install करना है और normal smartphone में हम इसको mine कर सकते हैं ठीक है तो इसी वज़े से जैसे ही इसका और advertisement होना शुरू हो गया जो local pioneers करने लगे तो उसके बाद जो pioneers थे गिंती में और तहीं से बढ़ने लगे Pineitwork scam to earn advertising money Pineitwork is worthless is rainwater Pineitwork listed crypto exchanges as a scam तो अभी recently आप सभी को पता है मतलब की 2022 के अंदर 29 December को Pineitwork को different अलग-अलग top के exchanges पे लिस्टेट किया गया था जो की illegal तरीके सा था और यह बहुत बड़ी कमी थी Pineitwork की जो हम सबको पता है बट उससे Pineitwork को negative PR मिल गया मतलब negative promotion हो गया और उस time पे 2022 में starting में जो Pineitwork की overall fan following थी वो 35 million के आसपास थी ठीक active users की मैं बात कर रहा हूँ और जैसे 2023 स्टार्ट हुआ तो Pineitwork की जो fan following थी 50 million से उपर जा चुकी है और अभी 2024 चल रहा है अच्छी खासी fan following अभी आप सभी को देखने को मिलती है ठीक है और यहाँ पे बहुत सारे लोग इस चीज़ के बारे में scam भी बोलते हैं कि यहा पे कोई भी हमें output देखने को नहीं मिल रहा बट Pineitwork एक प्रॉपर तरीके से जोसका goal है long term projects है वो यह चाहता है कि हर चीज अच्छे तरीके से complete की जाए आप सोचो अगर कोई project आदा अधूरा on the floor आ जाए तो उस situation में आप मालनो application को अच्छे से use नहीं कर पारे आपकी application काम करना बंद कर दे आप trading नहीं कर पारे क्योंकि Pineitwork कोई एक चीज पर काम नहीं कर रहा है वो तो आपको ही पता है बहुत सारी different different चीजों पर बात कर रहा है और काम भी कर रहा है जैसे कि utility को लेके आप देखते रहते हो कि Pine के जो developers है जो applications create करते हैं उनको भी अच्छे खासे यहाँ पर rewards देखने को मिलते हैं पाइटो को services के थुरू आप gap की facility, hotels facility और भी different type of facilities देख पाते हो अभी के टाइम में international level पर आप सभी को पता है कि जो government है अभी proper तरीके से crypto को accept नहीं कर रहे है प्रोपर तरीके के बात कर रहा हूं मैं आपर क्यूंकि इंडिया के अंदर बहुत बड़ा amount होता है अगर आपने 1 CR earn किया है या 1 lakh भी earn किया है तो 30 lakh खड़े खड़े आपको government को देरा बढ़ता है जो कि बहुत बढ़ा amount है आज से 2 साल पहले I mean 18-17 महीने पहले आपके साथ ऐसा कुछ नहीं था अगर आप 100 पर बना रहे हो जा 1 lakh या 1 क्रोड बना रह यहाँ पर हम बात करने जा रहे है कि पाई की जो mining है आप किस तरीके से बढ़ा सकते हो क्योंकि अभी आप सभी को पता है पाई की जो mining है दीरे-दीरे मतलब कम होती जा रही है हर महीने जैसा कि आप सभी compare करोगे last month से तो अभी क्या है कि पाई network का ये जो तरीका है मतलब कम करने का ये कहीं न कहीं positive angle में देखो तो बहुत must है वो must इसी लिए है क्योंकि अगर कोई चीज limited होगी तभी उसका valuation बढ़ेगा ठीक है पहली बात तो ये इसी तरीके से bitcoin का भी seen हुआ था अगर मालनो bitcoin की quantity बहुत ज़ादा होती तो simple सी बात है कोई चीज बहुत ज़ादा quantity मतलब कि उसके supply तो easily हो रही है अगर वो limited होगा supply कम होगी तो automatic सिली बात है market के अंदर उसकी नीच ज़्यादा बन जाएगी तो limited समान है तो लेने वाले ज़ादा है तो क्या कर सकते हैं कि जो चीज limited है उसका पैसा बढ़ा दो जितना भी amount बढ़ता रहेगा उसे साब से जि पर्फरेटे भी गडर सकते हैं as company totek söz तो हमारे पस उतना पैसा नहीं एक उतरी सर्च भी नियुकर नॉलेज भी नहीं है क्यों कि यह हमें उस ट्रैम पर पता नहीं था की हम्या कर सकते हैं कि हम इसको बाइय कर ले बट आज का जा हमें यह पता है कि आने वाले चीज़े हैं उसमें हम कैसे अपनी investment को tight कर सकते हैं क्योंकि अभी के time में तो आपको पता है कि NFT, Metaverse, Gaming, DAO ये सारे जो concept बहुत ही powerful होने वाले हैं तो इन सभी powerful concept को समझने के लिए आपके बास knowledge होने चाहिए अगर आपके बास अच्छी कासी knowledge होगी तो आप कहीं से भी पैसा बना पाओगे ठीक है, Bitcoin नहीं और भी different cryptocurrencies है बट आपके बास knowledge होने चाहिए याप Bitcoin की बात कीज़ए तो Bitcoin में भी आप छोटा सा portion तो खरीद पाते हैं यह आज की जेट में है अब यहाँ पर हम बताते हैं कौन से तरीकों को आपको भी cover कर लेते हैं जैसा कि आप सभी देख पा रहे हो पाइनेट फक के बहुत सारी different different countries के अंदर छोटे मोटे shows होते हैं, conferences, meetings वगएरा होते हैं जिसमें proper तरीके से पाइनेट फक को promote किया जाता है और shops वगएरा तो आप देखते रहे तो daily basis पर जो open होती रहती है और उसके साथ एक और update आ चुका है दूसरी country के तरफ से यहाँ पर आप देखोगे food exchange हो रहा है और यहाँ पर आप सभी को बहुत सारे different different जो necessary items होते हैं वो आप देख पाऊगे जो proper तरीके से pie की payment से ही basically accept किया जा रहा है अब हम चलते हैं next update की तरफ यहाँ पर हम बात करने जा रहे हैं कि pie network किस तरीके से बहुत अच्छा खासा potential बना सकता है crypto world के अंदर और international level पर किस तरीके से बहुत सारे pie network के पास अच्छे खासे एक तरीके से advantage points है वो हम यहाँ पर discuss करने जा रहे हैं और उसके साथ अभी हाल फिलाल के अंदर international level पर क्या हुआ है pie network poised for growth as US approval first bitcoin ETF जैसा कि आप सभी को पता है US में अभी recently approved हुआ है bitcoin ETF ठीक है तो यहाँ पर बताया जा रहा है in a moment of move for the cryptocurrency industry the US security and exchange commission SEC has granted approval for the first US listed exchange trade fund ETF तो अभी हाल फिलाल के अंदर जो US का exchange है जो कि SEC है उसने ETF को basically trade fund में approved वगरा कर दिया है वो भी bitcoin को track करने के लिए ठीक है तो यहाँ पर सारी जो भी analytics होंगी कितना price up हो रहा है कितना down हो रहा है सारा कुछ आप इसके थूरू देख पाऊगे इस watershed moment not only marks a significant development for the world's largest cryptocurrency but also presents an era of opportunity for players in the crypto space including Pi Network यह सिर्फ और सिर्फ Bitcoin का benefit यहाँ पर नहीं होने वाला यहाँ पर overall जो market के अंदर जितनी type of अलग-अलग cryptocurrencies हैं उनको भी यहाँ पर benefit होने वाला है including Pi Network क्योंकि देखो दोस्तों कोई भी चीज़ को अगर अच्छा खासा approval मिलता है वो भी crypto की सबसे बड़ी जो एक तरीके से powerful cryptocurrency bitcoin ही है तो उसको एक approval मिल चुका है तो इसका मतलब यह है जो भी अलग-अलग top की cryptocurrencies होगी उसको भी दीरे-दी जिसकी अच्छी खासी एक audience space होगा तो उसको यह approval अराम से मिल जाएगा अब हम इसी चीज़ को detail बात करते है तो यहाँ पर जितने भी आपने type of applications देखी है यह अलग-अलग type की applications है कुछ crypto related है कुछ AI related है ठीक है ऐसे-ऐसे applications है जो अभी दीरे-दीरे करके market के अंदर बहुत ज्यादा boost होने वाली है मतलब boost होने वाली का मतलब यह है कि अभी के टाइम में दीर-दीरे करके जैसे आपको पता है chat GPT AI बहुत powerful हो चुका है तो जो companies इन में अच्छा कर रही है तो उनके automatically दीर-दीरे करके user base बढ़ रहे है तो options क्या बनते है कि जो top की इन सम्में होगा उसको government adopt कर लेगी कुछ terms and conditions दे के ठीक है despite some warnings from officials and investors advocates about potential risk associated with these products the regulatory approval signals are pivotal shift for the cryptocurrency industry जैसा कि मैंने आप से होता है कि जो अगर illegal चीजे होने वाली है जो risk हो सकते है उसको basically देखा जाएगा कि किसमें risk potential एक तरीके से जादा है तो उसको एक तरीके से रोका जाएगा य इससे होगा क्या कि जो normal investors भी होंगे जिनको crypto के बारे में अच्छी खासी knowledge नहीं है वो भी इसके अंदर basically join कर सकते हैं जैसे कि share market के अंदर भी होता है जो बंदे अच्छा खासा knowledge रखते हैं वो stocks वगेरा को buy करते हैं और वो अच्छा खासा daily का profit बना पाते हैं daily का loss भी कर प ठीक है तो उसमें long term के लिए पैसे लगा देते हैं ठीक है तो यह concept है जिसके बाद अच्छी खासी knowledge है जिसके बाद टाइम है अच्छा खासा तो वह stocks वगेरा में अपना लगाता है ठीक है mutual में भी लगाता है बट वो long term के लिए बट जो major audience होती है उनके पास क्या concept होता है लंग investor exposes to the cryptocurrency without the necessity to direct ownership the move is anticipate to have profound implication for the crypto industry providing a boost amid challenges and scandals ठीक है तो जो भी एक तरीके से different type of challenges आते हैं crypto world के अंदर उन सब भी चीज़ों से यह बचाता है अब यहाँ पर हम कुछ points की बात कर लेते हैं first point है increase institutional interest तो यहाँ पर क्या होने वाला है देरे देरे घर के जो अलग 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 एक तरीके से crypto's है या अलग अलग जो नए projects market के अंदर आ रहे है तो उनको भी एक तरीके से यहाँ पर approval मिलेगा ठीक है अगर उनके जो एक तर इनों के अंदर आपको अच्छा कासा profit देती है छे महीने तक अच्छा दे रही है एक साल तक अच्छा दे रही है उसके वाद वह fraud करके निगल लेती है mostly cryptocurrencies ऐसी करती है जो scammers वाली cryptocurrencies नहीं होती वो धीरे-धीरे करके ही अपना valuation को बढ़ाती है यह भी चीजे आपको समझी प to the broader cryptocurrency market as more traditional financial students and investors explore regulated avenues to engage with cryptocurrencies the industries image improves benefits projects like Pi Network तो अभी के ताइम में आप सभी को पता है पाइनेटवर्क ग्लोबल लेवल पे एक तरीके से रीच कर रहा है और पाइनेटवर्क ने अच्छी खासी countries के अंदर अपनी popularity बना लिये mostly हर country से पाइनेटवर्क को माइन किया जाता है तो कही न कहीं जो traditional system है कौन सा system है banking system जिसमें किया अगर हमें कोई international payment करनी है तो उसमें 2-3 दिन का समय रखता है और उसके अंदर हमें PayPal वगारा को यूज़ करना पड़ता है और यह international level के आप बात की जारी है अगर आप इसको यूज़ करोगे तो आपके जो charges है वो बिल्कुल नाके बरारवन होने वाले है और अगर कोई charges भी आपको देने पड़ेंगे तो वो पाइनेटवर्क के ही platform को देने पड़ेंगे ठीक है यह पाइनेटवर्क का basically concept है जो प पॉइंट है positive market sentiment basically यह होता क्या है इसमें होता यह है कि जो bitcoin और ETF का अभी recently approval हुआ है तो यह कहीं ना कहीं positive sentiment है उन सबी लोगों के लिए जो crypto के अंदर basically invest करते हैं और overall crypto market के लिए बट अभी भी बहुत सारी countries ऐसी है जो crypto को support नहीं करती उनको लगता है कि यह maximum risk bear करना पड़ इसी है जो इस चीज़ को support नहीं करती बट अगर कोई government इस चीज़ को support करके publicly कर देती है कि हाम में इसको support कर रहे है इससे हमें benefit ऐसे ऐसे लेवल पर हो सकते है तो क्या होगा कि और भी जो different countries है जिनमें use तो क्या आता है cryptocurrencies बट उनको एक legal approval प्रॉपर तरीके से नहीं मिला हु जैसे कि अभी आप देखोगे कि इंडिया के अंदर भी बहुत सारे exchanges है जो इंडियन exchanges है वजीरेक्स होगा सुच की वेर वगारा हो गया बट foreign country के जैसे बाइनस वगारा या और भी टॉप के exchanges है यूभी global वगारा तो वो एक तरीके से international level पर चल रहे है बट वजीरेक्स व पहले क्या हुआ था कि जब crypto से आप पैसा बनाते थे तो आपको एक विर्पा government को नहीं दे रहा था बट जेर साल के अंदर ही आप सभी ने देखा होगा कि government ने rule निकाला कि आप अगर पैसा बनाते हो crypto से तो आपको देना पड़ेगा तो अभी क्या है कि 30% आपको देना प बन चुका है नंबर वन गंट भी बन चुका है जो कि 140 मिलियन प्लस यूजर बेस है जो crypto के अंदर पैसा लगाता है और सेकिंड नंबर पर यूएस से है जो कि 40-50 मिलियन के आसपास लोग है तो आप अंदर लगा लो कि सुरू किसने गयाते यूएस से वालों ने और आज क से कुछ ना कुछ पार्ट गवर्मेंट को देरा पड़ेगा उससे economical level पर वो इंप्रूफ करेगा जिस तरीके से share market से पैसा हो कमाता था और यूएस से के अंदर भी ऐसी है 7% से लेके 37% के असपास का TGS देरा पड़ता है बट यह चो TGS है कम करना चाहिए ठीक है तो इससे एक तरीके से positive impact पड़ेगा कि हाँ यह एक अच्छी चीज है इसमें आप अच्छा investment कर सकते हो बट investment अच्छा कर सकते हो बट आपके पास knowledge भी होने चाहिए यह नहीं कि बिना knowledge कि आप एसा लगा दे रहे हो बोल दे रहे हो कि यार मैंने property लगा दी मैंने loan लेकर लगा दी य यह नहीं कि सौरवे पड़े सौरवे पूरे लगा दिया आपने और एकदम से आप loss bear कर चुकियो तो आपके बास recovery के लिए कुछ है नहीं आपके बास सोच हो क्या करूं क्या करूं अब loan लेकि फिर आप minus में जाते रहोगे यह नहीं करना आपको limited से करना है ठीक है यह यह प्लीज ध्यान रखनी है इसके अंदर बेसिक लिए बताया जा रहा है इसका वेल्यू है यह इंडिया के अंदर वेल्यू है उसका वेल्यू है ठीक है जितना आप देख पात दियो bitcoin का price या कोई दूसरा वंदा यूएसे से देख रहा है यह किसी और तीसरी कंट्री से देख रहा है सब के लिए वह सेमी प्राइज है ठीक है ऐसा नहीं किसी के लिए जाए किसी के लिए कम है और अभी की बात की जाए तो अगर आप सभी को यह चीज समझ में आ रहे हैं कि ह इसी चीज को और नेक्स लेवल पर ले जाना मतलब यह है कि अभी तक हम नॉर्मल चीजों को ही एक तरीके से क्रिप्टों में देख पाते थे जो भी लिमिटेड चीज है जैसे कि ट्रेडिंग की बात करें इसी में हम इस चीज को देख पाते थे बट अगर हमें कोई बिजनस करना है या अगर हमें कोई चीज बाइगर नहीं है एक्सवाइज कोई भी चीज तो हम क्या क्रिप्टों से बाइगर सुखते हैं यह कॉंसेप्ट है तो हाँ इसी चीज को लेके पाइनेट फक आगे बढ़ रहा है इसी वज़ए से आप देखते हो कि पाइनेट फक के स्पीड ग्रो करेगा उसे हिसाब से इसका प्राइस भी बढ़ता रहेगा तो उसी हिसाब से इसकी जो ट्रेडिंग स्पीड है वो भी दिर्देरे करके आपको बढ़ती देखने को मिलेगी सो दोस्तों आज की वीडियो के अंतर यही ता आई होप आपको समझ में आया होग अभी तक वीडियो पे बने हुए हो तो प्लीज गाइस एक लाइक कर देना है चैनल पे नए हो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बैल को ओल पर जरूर पैस कदने मिलते हैं रही वीडियो के साथ तब तक ले जैहिन वंदे मात्रम